तो नमस्कार, स्वागत है चैनल ajay mishra vlog पर। आप देख रहे हैं दिल्ली का एक और station Daya Basti railway station. समुद्र तल से ऊंचाई 217.56 मीटर। आइए दिखाते हैं स्टेशन। मैं यहाँ पहुँचा हूँ पैदल, क्यों? क्योंकि ट्रेन का कुछ टाइमिंग सही नहीं था, मुझे घर भी जाना था। तो मैं आपको दिल्ली का जो एक स्टेशन जो मैं दिखाया, विवेकानंद हॉल्ट या ये कहें दिल्ली सराय रोहिला railway station, वहाँ से मैं पैदल रोहतक रोड के माध्यम से लगभग 2 किलोमीटर है, मैं पैदल आ गया। और उस पैदल आने के बाद मैं आपको यहाँ पे वीडियो दिखा रहा हूँ दिल्ली का daya basti railway station. आइए देखते हैं दिल्ली daya basti railway station का ब्लॉग। के सामने ये फ्लाईओवर है। मैं फ्लाईओवर के ऊपर अगर चढ़ता तो मैं आगे जाके उतरता, फिर वहाँ से मुझे घूम के आना पड़ता है स्टेशन पे। मैं अंदर से नीचे से आया तो यहाँ से एक रास्ता लोग निकाल रखे हैं, बस मैं यहीं से एंट्री कर गया। और यहाँ से आने के बाद इस तरह से ये स्टेशन है और आपके सामने ये daya basti railway station दिखाई देगा। दो स्टेशन, एक उधर बोर्ड है, एक इधर बोर्ड है। और यहाँ पे कुल जो बात करेंगे टोटल 1 2 3 4, 4 ट्रैक हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं जी, यहाँ से जो ट्रेन है वो जाती है इधर। ये जो इधर गई हुई है वो गई हुई है आपका विवेकानंद हॉल्ट और दिल्ली सराय रोहिला। देखिए ये एक छोटा सा हॉल्ट है और यहाँ पे स्टेशन बस नाम के लिए है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेन ज़्यादा रुकती नहीं है। कौन कौन सी ट्रेन रुकती है वो सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये एक ओवरब्रिज बनाया गया है इस पार से उस पार जाने के लिए। भाई काफ़ी सारे ट्रेन उधर भी लगा हुआ है, तो उसको भी हम कवर करेंगे, क्योंकि स्टेशन इनका जो इधर ही है। क्योंकि मैं जब यहाँ पे आया तो ये तो हो सकता है ये तो पुराना हॉल्ट होगा या जो भी कुछ है, इसको हम देखेंगे। मुझे लगता नहीं है यहाँ पे कोई लोकल ट्रेन रुकती है, क्या है, जो भी है देखेंगे, क्योंकि काफ़ी सारे ट्रेन आप देखिए उस साइड रुका हुआ है। अब वो एक्चुअल में स्टेशन है कि क्या है उसको भी देखेंगे। तो चलिए कोई नहीं, मुआयना करने में दिक्कत क्या है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं काम तो चल रहा है। तो काम चल रहा है इसका मतलब ये स्टेशन चालू है। छोटा सा ये स्टेशन है, लेकिन आपको मैं दिखाना चाह रहा हूँ। देखते रहिए हमारे साथ चैनल ajay mishra vlog पर। वीडियो को लाइक कर सब शेयर ज़रूर करें। तो हम इस पे से उस वाले पे भी जाएंगे, तो पहले इसको पूरा कवर कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए किस तरह से ये लोग काम कर रहे हैं और ये सब आम पब्लिक के लिए होता है। इनके मेहनत को धन्यवाद। चलिए आगे चलते हैं।
तो ये आप देख सकते हैं, ये है दया बस्ती। यहाँ भी बोर्ड लगा हुआ है क्योंकि इस पर काम चल रहा है, यानी कि ट्रेन यहाँ से आती जाती है, ये तो कंफर्म है। EMU का भी स्टॉपेज लगा हुआ है। हम इधर से क्रॉस करेंगे, उस साइड भी जाएंगे। यहाँ पे एक ट्रेन भी लगी हुई है। फिलहाल daya basti railway station इस तरह से कुछ हाल है। प्लेटफॉर्म संख्या 2, 1, 2 मान सकते हैं, 3, 4 भी कह सकते हैं, लेकिन जो है आपके सामने है। चलते हैं आगे, क्योंकि मुझे स्टेशन पर भी जाना है, क्योंकि मुझे टिकट भी लेना है वापसी के लिए। मिलता है तो मज़ा आता है। ये है दया बस्ती, समुद्र तल से ऊंचाई 270 मीटर। एक्चुअली में रेलवे स्टेशन ये है। आपने जो पीछे देखा वो पुराना रेलवे स्टेशन है, ये मान सकते हैं आप। जो यहाँ से रूट घूमेगी वो मान सकते हैं आप, क्योंकि यहाँ पे आपने देखा इलेक्ट्रिक का काम, इलेक्ट्रीफाइड हो रहा है, उसका काम चल रहा है। फिलहाल स्टेशन ये है। यहाँ पे एक ट्रेन लगी हुई है। ट्रेन का नाम है सहरसा नई दिल्ली वैशाली सुपरफास्ट एक्सप्रेस। जो यहाँ पे ट्रेन लगी हुई है। ये ट्रेन कहाँ से कहाँ जाती है तो मैं नहीं बता सकता हूँ। फ़िलहाल हम आपको लेकर चल रहे हैं, यही स्टेशन है। तो ये है आपका daya basti railway station. कुछ पुराने पिक इसी तरह से डला हुआ है। और अभी मैं ये नहीं कहता हूँ प्लेटफॉर्म संख्या 1 पर हूँ कि 2 पर हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से मैं प्लेटफॉर्म संख्या 2 पर हूँ। तो मैं जब आ रहा था, क्योंकि ट्रेन का टाइमिंग सही होने की वजह से, नहीं होने की वजह से मुझे पैदल कुछ दूर आना पड़ा। 2 किलोमीटर मैं पैदल आया हूँ और मैं स्टेशन पे आ चुका हूँ। तो यहाँ से हम चढ़ेंगे फ्लाई इस रेलवे ओवरब्रिज पर और हम जाएंगे प्लेटफॉर्म संख्या 1 पर, जैसा कि मैंने किन्हीं से पूछा तो उन्होंने मुझे बताया। फिलहाल आपके बगल से वैशाली एक्सप्रेस यहाँ पे लगा हुआ, जो सहरसा न्यू दिल्ली ट्रेन है। तो यहाँ तक क्यों आई है पता नहीं, या इसका आगे तक का कुछ होगा, जो भी है। चलिए दिखाते हैं आपको daya basti railway station. अब यहीं से हम जाएंगे प्लेटफॉर्म संख्या 1। तो दिल्ली का एक और railway station Daya Basti railway station. दोस्तों बहुत कुछ जानकारी अगर छूट जाता है तो वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं, जैसा कि यहाँ पे कितनी ट्रेन रुकती है, मेल एक्सप्रेस कितना रुकती है, फास्ट कितना रुकती है, वो सारी चीज़। तो वो सारी चीज़ आपको हम, कौन सी डिवीज़न है, वो सारी चीज़ आपको हम बता दिया करते हैं डिस्क्रिप्शन में। तो वहाँ जाके ज़रूर एक बार पढ़ लें या उसको देख लें। दोस्तों तो ये कुछ तरह से ये है daya basti railway station आपके सामने। तो मेन स्टेशन दया बस्ती का यही है जो आपके सामने दिख रहा है। तो ये daya basti railway station platform संख्या 1, प्लेटफॉर्म संख्या 2, यानी कि आपके दाएं साइड में 1, बाएं साइड में 2 और 2 ट्रैक और, यानी टोटल 4 ट्रैक। और बात करें तो इस साइड जो अगला स्टेशन होगा वो होगा शकूर बस्ती, और आपके पीछे जो होगा वो होगा विवेकानंदपुरी हॉल्ट या दिल्ली सराय रोहिल्ला railway station. आइए चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ से मैं उतर रहा हूँ और आपके पीछे नहीं जाऊँगा, मैं आगे की तरफ जाऊँगा और इधर से ही बाहर मेन रोड पे जाऊँगा। मुझे टिकट भी लेना है वापसी का। वीडियो काफ़ी आपको हिलता हुआ ज़रूर मिला होगा, जिसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन क्योंकि मुझे अभी गैजेट ख़रीदने में समय लगेगा, फ़िलहाल हम आपको लेके चलते हैं। यहाँ से प्लेटफॉर्म संख्या अभी 1 पर है, बोर्ड भी लगा हुआ है। तो स्टेशन ये वाली तो साफ़ सुथरा जगह लग रहा है। तो कुछ इस तरह से है आपका Daya Basti railway station. और स्टेशन परिसर में गंदगी करना, धूम्रपान करना वर्जित है Daya Basti railway station. चलिए स्टेशन को पूरा देखने के बाद यहाँ पे हम टिकट भी लेंगे, बाहर निकलने का रास्ता भी आपको दिखाएंगे। फिलहाल आपको एक बार स्टेशन मुआयना करा रहे हैं। तो ये है Daya Basti railway station, Saharsa New Delhi। ये ट्रेन आप देख सकते हैं लगी हुई है। इसमें ये ट्रेन का साफ़ सफाई करने के बाद इसको लगाया गया है, क्योंकि इसके अंदर में मैं देख रहा हूँ जो सभी एसी कोच तो नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ जो एसी कोच है उनमें साफ़ सफाई हो रखा है। तो इस पर आएगी EMU और इधर EMU जाएगी तो 100% इसी साइड में जाएगी। आपका 2-3 रास्ता है, नई दिल्ली की ओर, पुरानी दिल्ली की ओर। नई दिल्ली की तरफ जाएगी तो सीधे जाएगी आगे गाजियाबाद की तरफ या पलवल की तरफ। अगर पुरानी दिल्ली जाती है तो वहाँ से पुरानी दिल्ली की तरफ होते हुए शाहदरा की तरफ भी निकल सकती है। ये कुछ जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ Daya Basti railway station से। आज 18/12/2022 का ये वीडियो आप देख रहे हैं। दोस्तों, तो कुछ इस तरह से जानकारी मैंने आपको देने का प्रयास किया। मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा। अलग अलग स्टेशन की जानकारी आपको दिखा रहा हूँ, दे रहा हूँ, बता रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ, मेहनत करता हूँ तो उसका भी आप श्रेय देंगे, थोड़ा बहुत देखेंगे और हमें प्यार दिखाएंगे। क्योंकि आज संडे को मैं सुबह घर से निकला था 8 बजे। मैं थोड़ा सा आपको कहानी बताना चाहता हूँ। मैं 8 बजे निकला, वहाँ से मैं पहुँचा आपका बाराखम्बा मेट्रो, बाराखम्बा से मैं पहुँच गया आपका शिवाजी ब्रिज, शिवाजी ब्रिज से मैं ट्रेन पकड़ा। मैं वहाँ से आया आपका सबसे पहले Delhi Kishanganj railway station video बनाया, वो आप ज़रूर देखिएगा, वीडियो आ चुका है। उसके बाद मैंने बनाया अगला स्टेशन जो है विवेकानंदपुरी हॉल्ट, या ये कहें दिल्ली सराय रोहिल्ला। दिल्ली सराय रोहिल्ला स्टेशन कैसे आएंगे वो आप उस वीडियो में देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वैसे ही चैनल पर जाके आप वीडियो में जाके देख सकते हैं। इसके बाद मैं अगला स्टेशन का वीडियो बना रहा हूँ जो है Daya Basti railway station, जो कि ट्रेन का टाइमिंग थोड़ा सा गलत था, तो मैं वहाँ से विवेकानंदपुरी हॉल्ट से पैदल 2 किलोमीटर मैं आ चुका हूँ Daya Basti railway station और मैं आपको यहाँ से वीडियो दिखा रहा हूँ। तो आइए आपके सामने ये एक शानदार Daya Basti railway station का मैंने पिक ले लिया और पिक लेना चाहिए बीच बीच में, है ना। ये कुछ इस तरह से ये है। तो चलिए कुछ अब आगे से दिखाते हैं, कुछ बाहर का सीन भी आपको हम दिखाते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों एक हिसाब से आप देखें तो अंतिम छोर पे आ चुके हैं और यहाँ से मैं फिर से वापस जा रहा हूँ Daya Basti railway station platform संख्या 1 पर, और धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए थोड़ा सा पॉज करते हुए आगे जाऊँगा और आगे आपको बाहर का भी चीज़ दिखाऊंगा। तो आप ये देखिए जो Daya Basti railway station वो शायद पुराना स्टेशन था जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था, लेकिन एकदम बढ़िया जो स्टेशन जो है, जो लगता है स्टेशन है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, तो आपको ये दिखता है। फ़ोटो जो ऑलरेडी indian railway वेबसाइट पर है वो पुराने वाला है। और ये आपका यहाँ पे 2 स्टेशन है, तो 2 ट्रैक तो होगा ही, प्लस बीच में और भी ट्रैक हैं, टोटल 4 ट्रैक हैं। और मैं भी यहाँ पे आया हूँ। अब मैं यहाँ पे टिकट लूँगा वापसी का, और अगला स्टेशन इसके बाद जो है वो शकूरपुर है, शकूर बस्ती, जो कि अभी नहीं जा रहा हूँ क्योंकि आज संडे को फिर अब घर भी जाएंगे, 12:30 हो रहा है। मिलते हैं फिर नए ब्लॉग में किसी नए के साथ। तो उससे पहले आप बाहर का भी सीन ज़रूर देखें और फिर वहाँ से हम अंत करेंगे। वीडियो थोड़ा हिलेगा लेकिन आपको मैनेज करना है। वीडियो का प्यार बढ़ाइए, लाइक सब्सक्राइब शेयर बढ़ाइए, तो वो सारी चीज़ भी ठीक होगा। कुछ चीज़ें जैसे इसमें पानी का कोई व्यवस्था नहीं है, ये सब बंद है, पुराने पुराने बिल्डिंग है, जो भी है देखते हैं। ट्रेन आ रही है जिसको गार्ड साहब हरी झंडी दिखा रहे हैं और ट्रेन यहाँ पे रुकेगी नहीं, ट्रेन यहाँ से बिना रुके हुए निकल जाएगी। कौन सी ट्रेन है ये भी मुझे पता नहीं, आइए देखते हैं। धमाकेदार स्पीड में ट्रेन यहाँ से निकल रही है। गार्ड साहब हाथ में मतलब स्टेशन मास्टर होंगे जो भी होंगे, हरी झंडी दिखा रहे हैं और ट्रेन यहाँ से आपके सामने से निकल रही है मेन ट्रैक से। प्लेटफॉर्म संख्या 1 पर नहीं आई है, बीच से मेन ट्रैक से निकल जाएगी। दोस्तों तो हम यहाँ से निकलेंगे बाहर। ये है निकास गेट, देख सकते हैं आप, यहाँ से बाहर जाने का और यहीं से आने का रास्ता है। तो ये है टिकट घर, तो यहाँ पे हम टिकट लेंगे। टिकट काउंटर भी खुला हुआ है, देख सकते हैं आप। तो आइए थोड़ा सा बाहर का दृश्य दिखाते हैं। कुछ इस तरह से आपको बाहर का ये दृश्य है।
Daya Basti railway station का। और इस तरह से आप daya basti railway station आएंगे। दोस्तों एक चीज़ की कमी मैं देखता हूँ हर स्टेशन पर, मैंने टैग भी किया है मंत्री साहब को, मिनिस्टर जी को, रेलवे मंत्रालय को, जो हर स्टेशन पर ये पता होना चाहिए स्टेशन कब से शुरुआत किया गया, इतना खर्च होता है, क्या एक और बोर्ड नहीं लगाया जा सकता है? आप कमेंट करके बताइएगा जो ट्रेन ये स्टेशन कब शुरुआत हुआ और कब ये स्टेशन, ये है बाहर का कुछ इस तरह से नज़ारा। ये ट्रेन रेलवे स्टेशन कब शुरुआत हुआ, इसकी स्थापना कब हुई, छोटी लाइन कब थी, बड़ी लाइन में कब तब्दील हुई, ये सारे चीज़ ना एक रिकॉर्ड होना चाहिए जो लोग उसको पढ़े और उनको थोड़ा सा अच्छा लगे। तो मैं रेलवे से ये कहना चाहता हूँ थोड़ा सा इस पर फोकस करें, क्योंकि जब भी मैं यहाँ पे आया हूँ मुझे पता नहीं है ये स्टेशन कौन से ईस्वी में शुरुआत हुआ है, तो ये होना चाहिए था थोड़ा सा कहीं पे लिखा हुआ। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये कुछ बाहर से हम आ चुके हैं daya basti railway station, आपके सामने पीछे कुछ इस तरह से दिख रहा है। और मिलते हैं फिर नए ब्लॉग में कुछ नए जैसा। 8 18/2022 का मैंने वीडियो बनाया। अब हम चलेंगे अगला ब्लॉग बनाने के लिए अगले संडे को। जब तक कि आपका प्यार नहीं मिलेगा, अगर प्यार आपको अच्छा मिलता है तो गारंटी देता हूँ जो आप लोगों को मैं हर एक अलग अलग दिन अलग अलग स्टेशन आपको वीडियो मिलेगा सुबह के 8 बजे। फ़िलहाल तो आप मेरे साथ एंजॉय कीजिए। हफ्ते में 2 या 3 दिन, सोमवार बृहस्पतिवार तो करना ही करना है, और एक शनिवार को भी आ सकता है, जैसा कि इस शनिवार को वीडियो आएगा जो आप ये देख रहे होंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा, लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और हमें इसे प्यार दिखाएं। अब निकलते हैं घर, मिलते हैं नए दिन। जय हिंद, जय भारत।
स्टेशन का नाम daya basti railway station. Station का कोड DBSI। Platform की संख्या 4, 2 पुराना और 2 नया। चलने वाली ट्रेनों की संख्या 20, EMU को छोड़कर। Division Delhi, zone northern railway. Area pin code 110052।